दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि कैसे आप पता कर सकते हो, कैसे आप जान सकते हो pf की जो नई पासबुक है, जो नया फॉर्मेट आया है उसमें कि अगर आपने एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई किया है, या फिर पूरा pf का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 19 टेन सी अप्लाई किया है, या फिर मंथली पेंशन के लिए फॉर्म टेन डी अप्लाई किया है, या फिर स्कीम सर्टिफिकेट के लिए फॉर्म टेन सी अप्लाई किया है आपने, या फिर आपने जो है पुरानी कंपनी का pf का पैसा करंट कंपनी के pf अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है, तो कैसे आप जो है claim status देख सकते हो कि under process है या फिर क्लेम सेटल हो गया है। दो तीन मिनट में आप पता कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, और आपको सर्च करना है epf passbook। तो यहाँ पर epfo का पासबुक का जो पोर्टल है उसकी वेबसाइट आ जाएगी। ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो है passbook dot E P F India dot G O V dot I N, इसको ओपन कर लेना है। बाकी इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जैसे उस लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का यूएन नंबर मेंशन करना है, यहाँ पर पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके साइन इन कर लेना है। कैप्चा कोड समझ में नहीं आता तो यहाँ पर रिफ्रेश का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो नया कैप्चा कोड आ जाएगा। तो चलिए पूरी डिटेल मेंशन करके मैं साइन इन कर लेता हूं। तो यहाँ पर जो है सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन हो गया है। अब आप कैसे claim status पता कर सकते हो, तो यहाँ पर देखिए आपको क्लेम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लेम्स का, ठीक है। क्लेम्स का ये जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है क्लेम डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका पेंडिंग रहेगा वो यहाँ पर दिखा देगा, यानी कि under process है या फिर epfo की तरफ से अप्रूवल की तरफ से, epfo की तरफ से पेंडिंग है अप्रूव के लिए क्लेम अगर आपका कोई भी पेंडिंग रहेगा तो यहाँ पर जो पेंडिंग क्लेम का जो ऑप्शन है यहाँ पर दिखा देगा। अभी इनका दिखा रहा है नो क्लेम पेंडिंग। और अगर आपका क्लेम जो है सेटल हो गया है तो यहाँ पर देखिए सेटल्ड क्लेम का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो, जैसे कि इनका दिखा रहा है इन्होंने जो है pf ट्रांसफर करने के लिए दो बार और एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी थी और इनका जो क्लेम है वो सेटल्ड हो गया। यहाँ पर दिखा देगा अप्रूव डेट, कौन सी डेट को अप्रूव हुआ और ट्रांसफर करने के लिए जो है रिक्वेस्ट सबमिट करी थी तो कितना पैसा जो है ट्रांसफर के लिए अप्रूव हुआ यहाँ पर दिखा देगा, और एडवांस के लिए अप्लाई किया है तो कितना पैसा जो है अप्रूव हुआ है, यानी कि कितनी अमाउंट जो है विड्रॉ हुई है pf खातादार के बैंक अकाउंट में आई है। तो इन्होंने जो है फॉर्म 31 अप्लाई किया था आउटब्रेक ऑफ पेंडेमिक पारा के तहत, तो तेरह हजार रुपये जो इनके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए गए, ठीक है। और जो क्लेम रिजेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर रिजेक्टेड क्लेम का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखा देगा। अब इनका जो है रिजेक्ट हुआ था किस वजह से, यहाँ पर बता रहा है कि भाई डेट ऑफ एग्जिट इज यहाँ पर दिखा रहा है और जो है क्लेम रिसीव हुआ है यहाँ तक, इस वजह से जो है इनका क्लेम जो है रिजेक्ट कर दिया गया। और कौन सी डेट को रिजेक्ट हुआ वो यहाँ पर दिखा देगा, रिजेक्शन डेट यहाँ पर, ठीक है। तो epfo ने यहाँ पर तीन कॉलम बना दिए हैं क्लेम डिटेल्स पर, पेंडिंग क्लेम, सेटल्ड क्लेम और रिजेक्टेड क्लेम। तो पेंडिंग क्लेम जो भी आपका under process रहता है, जो भी पेंडिंग रहता है क्लेम, वो यहाँ पर दिखा देगा, सेटल हुआ वो यहाँ पर दिखा देगा, रिजेक्टेड हुआ वो यहाँ पर दिखा देगा और यहाँ पर क्लेम की पूरी समरी दिखा देगा। यहाँ पर देख सकते हो कि आपने अभी तक करंट में, जैसे कि कभी जब भी आप चेक करते हो तब तक आपने कितने क्लेम के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी, तो इन्होंने जो है अभी तक चार क्लेम के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है, तीन जो है सेटल हुए हैं, एक रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। अप्रूव सेटल कितने हुए, तीन, और रिजेक्ट कितने हुए, एक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है क्लेम की समरी भी दिखा देगा और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर कौन से साल को क्लेम के लिए रिक्वेस्ट करी, तो 2018 में इन्होंने नहीं किया, 2019 में भी नहीं किया, 20 में भी नहीं किया, 21 में भी नहीं किया, 22 में किया, यहाँ पर 22 में दो और 23 में एक, ठीक है। तो जो सेटल हुए हैं यहाँ पर ग्राफ के माध्यम से, कलर के माध्यम से दिखा देगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो क्लेम सेटल हुए हैं 2022 में और यहाँ पर 2023 में एक क्लेम सेटल हुआ है और जो रिजेक्ट हुआ है उसका ये कलर है रिजेक्टेड 2022 में। तो टोटल जो है तीन क्लेम इन्होंने 22 में किए हैं और एक क्लेम 2023 में। तो यहाँ पर पिछले दिखा रहा है कि पिछले पाँच साल में, यहाँ पर पाँच साल की समरी यहाँ पर दिखा रहा है, देख सकते हो यहाँ पर claim settle rejected in last five year, ठीक है। तो यहाँ से आप पता कर सकते हो क्लेम की पूरी हिस्ट्री, क्लेम समरी यहाँ से आपको पता चल जाएगी। काफ़ी इजी टू यूज बना दिया, मेरे को काफ़ी आसान लगा क्योंकि यहाँ पर देखिए हर चीज़ के लिए अलग से कॉलम दे दिया, पेंडिंग क्लेम, सेटल्ड क्लेम और यहाँ पर रिजेक्टेड क्लेम। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो कि आपका जो क्लेम है वो रिजेक्ट हुआ या फिर नहीं हुआ, कब रिजेक्ट हुआ और क्लेम जो है सेटल हुआ है या फिर नहीं हुआ और क्लेम जो है पेंडिंग है या फिर नहीं है, कैसे आप पता कर सकते हो, सिंपल यहाँ से आप पता कर सकते हो। आई होप आपको जो है कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जब अपना पूरा काम कर लें उसके बाद यहाँ पर लॉगआउट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप जो है अपना अकाउंट जो है लॉगआउट कर लीजिए। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते चल एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखेगा। बाय बाय, टेक केयर।